जिहां नमस्कार दोस्तों मैं आप सबका दोस्त आप सबको आज एक ऐसा टिप्स बताने जा रहा हूं जिसके सिवन से आप अपने मुटापा यानि कि चर्वी को 10 से 12 केजी तक एक महिने में कम कर सकते हैं जिहां दोस्तों आज हमारी लाइफ ऐसी हो चुकी है कि फास्ट फूड में हर रूज का एक नौर्मल सी बात बन गोई है हम हर रोज खाते हैं लगबग और इसका होता क्या है कि हमारी रोज मर्रा की जिंदगी ऐसी हो गए है दोस्तों कि हमारा सरीर बहुत ओवरवेट हो जाता है हम मोटे होते जाते हैं इसका लोस यह होता है दोस्तों कि हम बाद में बहुत थी हमें भुगतना पड़ता है और सभी कि चाहते हैं इसके लिए कि सही तरीका मिल जायें लेकिन समस्या क्या आती है कोई この का मरीज है तो किसीों l है तो हर तरह की दवायां जो मार्टमें मिलती है उन्हें हम यूज़ नहीं कर सकते हैं क्योंकि उनकेutes होते हैं लेकिन हम आपको एक आज ऐसी और शदी के बारे में बताने जा रहे हैं दोस्तों जिसके सिवन से ये सारे side effects खुद खतम हो जाते हैं और कोई side effects नहीं होता और आपका 10 से 12 kg तक वेट एक महिने में कम हो जाता है जहां दोस्तों और ये बहुत ही सस्ता और सुगम है इसको बनाना भी कहीं दूर नहीं जाना क आप खुद इसको घर पर बना सकते हैं दोस्तों और ये नेचुरल है बिल्कुल नेचुरल है प्राकृतिक चीजों से बनी हुए और शदी है जिसका सेवन करके आप अपना वेट 10 से 12 kg तक कम कर सकते हैं जहां दोस्तों तो आए हम आप सबको उस प्रोसेस की तरफ लेचके चलते हैं जिसकी बदावलत हम आप सबका वेट यानि कि आप खुद बखुद अपना वेट कम कर सकते हैं इसके लिए आपको कुछ ज्यादा नहीं करना है आप सभी के घर में दोस्तों आलू होता है पोटेटो इसका सेवन करना है लेकिन कैसे करना है ये तरीका हम आपको ब दहाने से आपके बोडी में सोडियम के मात्रा अन्यंत्रित नहीं होती है यानि कि आपके बोडी में नमक जो होता है वो अन्यंत्रित नहीं होता है इसको ये कम करता है जिसकी वज़द से आपकी चर्वी जो है वो कंट्रोल रहती है आपके सरीर में फैट नहीं बनता है बह साथ साथ आलू में यान कि पोटेटो में आयरन की मात्रा पाई जाती है आयरन सभी जानते हैं हमारे ब्लड को प्यूरिफाइड करता है हमारे ब्लड के लिए बहुत ही जरूरी होता है आयरन दोस्तों अगर आयरन नहीं होगा हमारी बोड़ी में तो हमें मोत्या बींद इस त मुटापआ कम करना तो क्या होता है जब हमारी बॉडि में आइरन की मात्रा संच्च ढूली ते रहती है दोस्तों तो इससे हमारे बोडि में extra fat नहीं बनता यह चन्ट्रोल रखता है उसको इसके साथ साथ दोस्तों आलू में यानिके पोटेटो में प्रोटीन की मात्रा होती है जो कि आपकी बॉडी में जो भी रिक्वार्मेंट्स हैं होता क्या है कि हम लोग कई बार सोचते हैं दोस्तों कि खाना नहीं खाने से हमारी बॉडी का फैट कम हो जाएगा लेकिन ऐसा बिल्कुल न होती है जो कि हमारी बॉडी के ओवर वेट से लेकर के हर चीज को संतुलित रखती है पोटेटो रहेगा आपकी बॉडी में कम जोरी नहीं होगा और नहीं थाइराइड की समस्या होगी थाइराइड वालों को भी बहुत सारी प्रोब्लेम होते हैं इसलिए भी बॉडी कोई भी खाना यानि कि बॉडी में प्रोटीन की मात्रा जरूरी होती है वैसे ही पोटेटो को खाने की वज़े से आपका वेट नहीं बढ़ता है वीट बढ़ता है अगर आप गलत तरीके से खाएं जैसे कि उसको बहुत ओली में आप उसको तल लिए मसालेदार बहुत बन करता है इसलिए आपको पोटेटो को बहुत ज्यादा तल करके यानि कि ओली करके या बहुत ज्यादा नमक मिला करके नहीं खाना होता है उसको नेचूरल रूप में यूज करें आपकी बॉडी में चुकल रहेगी जहां दोस्तों अब हम आप सबको बताने जा रहे हैं दू तो डंक मार दे तो उसे जहर का ही इंजेक्शन दिया जाता है लेकिन करेला कता ही जहर नहीं है लेकिन हमारी बॉडी के लिए फैट के लिए वह एक जहर की तरह ही काम करता है फैट को ऐसे खतम करता है जैसे कि जहर किसी मनुष्य या सजीव के जिंदगी को फैट से इसकी हासी दूस्मनी है क्यों क्योंकि करेला जब हम खाते हैं दोस्तों तो क्या होता है उसको पचाने के लिए कैलरी की जरूरत होती है डाइजिस करने के लिए कैलरी की जरूरत होती है और वो कहां से निकल के आती है जो हमारी बोडी में फैट होता है कैलरी से फैट बनता है और य या यूं कहें रामबान के रूप में और डाइबिटिक लोगों के लिए तो यह रामबान ही है दोस्तों उसकी जिंदगी है क्योंकि अगर ब्लड में आपके सुगर की मात्रा बढ़ी हो तो आपको जानते हैं कि कोई भी हमारी बोड़ी में घाव हो या किसी भी प्रकार की प आपको यह ग्रू करती है बढ़ाती है इसके हमारी बोड़ी जो है वह रोगों से बहुत जल्दी लड़ करके ठीक हो जाते है इसके साथ साथ दोस्तों का रहला जू है वो लीवर को लिवर को क्लीन रखता है यानि कि आपको अगर यूरीन संबंधी कोई भी समस्या है दोस जो चीजों की जरूरत होती है सही रहने के लिए वो सारी चीजें भरपाई होते क्योंकि ब्लड हमारे पूरी बॉड़ी में बहता रहता है और उसी की बदोलत हमारे पूर्या बॉड़ी जो है वो संतुलित रहती है और ब्लड में अगर सारी चीजों यानि कि जो जो चीजें चाहिए होती है उनकी मातरा सही रहे था हमारी बॉड़ी स्वस्थ रहती हैं और यह काम करता है क्रेला क्योंकि गुप्यूर्इथ कर देता है और इसी की वज़र से अगर आप का गुप्यूरिफाइड है तो आपकी प्एमळी वैसे भी खतम हो जाती हैं सारी विमारियां मुटापा भी नहीं बढ़ पाता है क्योंकि आप अगर स्वस्थ हैं तो आप exercise भी नॉर्मली करेंगे चलेंगे भी नॉर्मली अब मोटे लोग हो जाते हैं तो उनको अगरे से जूस के संवन में भी बताएंगे जिसको आप सम्मिलित रूप से यानि किकतृत करके ले सकते हैं यह सारी चीजों को कंट्रोल करेगा आये उससे पहले हमारे जूस में यूज होने वाले एक और environment के बाओधार हैं एक और और औशधी के बारे में बताते हैं जहां दोस्तों अब हम आप सब को अगली और शदी के बारे में बता रहे हैं कडी पत्ता और यह ऐसी औशधी दोस्तों जो कि हर जगह यानि कि किसी के घर के सामने भी बहुत एजली मिल जाती है और इसके फायदे आप सुनेंगे तो अनेकों हैं अगर आप इसको अकेली भी यूज करते हैं तो आप देखें कितनी बिमारियों से बच जाते हैं सबसे पहले तो कड़ी पत्ते में बिटाम समभान होता हैं आप सभी को पता है अगर साइन्स पढ़ते हैं स्टुडेंट है साइंस के तो आपको पता होगा कि वी बिटाम एक जो है वे त alguns को कॉई है उसमें इनफेक्शन है या कुछ भी तो या प्रेग्नेंसी दौरान ओरतों के लिए यह बहुत ही लांपकारी सावीत होता है इसमें जो तीसरी वी यह विटामीन सी वीटामीन सी वैसे तो हम कोई भी अगर ङडल्ल किस्पा क्टेण जिसको खाने के बाद अगर हमारे मुँं से सी की आवा जाए तो समझे कि उसमें बिटामिन C होता है लेकिन कड़ी पत्ते में बिटामिन C होता है और इसके फायदे क्या है यह बताने की ज़रूरत नहीं है बिटामिन C की वज़े से आपको रोग प्रतिरोधक छमता जो है आपके बौडी की वो बहुत बढ़ जाती है और जब हमारे बौ या बिमार हो जाते हैं यह दूप से ठर ठंड में आ गये प्टा-फट बिमार हो गये क्यों क्योंकि उनकी बॉडिकि रोग प्रति रोधक छमता जोर। जाती है और यह सारी भर पाई कर देता और इसमें पाया जाता है विटामीन इसे हमारी स्कीन जो है वह हेल्दी रहती है और चमकीली रहती है यह इसकीन की और इसमें यह सहायक होता है वैसे उनको भी हैंडसम दिखने का बहुत सोख होता है तो आपकी स्कीन जो है हेल्दी रहेगी आप कहीं भी जाहेंगे तो कॉन्फिडेंट करेंगे क्या होता है हमारा जब संदर अच्छा होता है तो हम अगर कहीं भी खड़े होते हैं किसी पत्ते से मिल जाता है और हैर की प्रोग्लिम आज कल कोई भी ऐसा बंदा नहीं है अगर सिटी में आप रहते हैं खास करके मेट्रों सिटी वगरा में तो इतना पॉल्यूशन बढ़ गया है दोस्तों कि आप बाहर निकलते हैं बालों पे धुल मिंटी परती है डेंडर हो ज इस वज़े से आपके हैर फॉल जो है वो कम हो जाता है जहां दोस्तों अब हम आप सबको बताने जा रहे हैं इस जूस में यूज होने वाले अगनली और शधी के बारे में धनिया वैसे तो हर जगह मिल जाती है और बहुत आसानी से मिल जाती है लेकिन आप इनके फायदों से अवगत नहीं होंगे हम आपको बताते हैं कि इसके फायदे क्या क्या है पोटैसियम जहां दोस्तों इसमें पोटैसियम के मात्रा पाई जाते हैं जो कि हाई ब्लड प्रेसर को कंट्रोल करने में सहायक होती है या यूँ कहें उसको कंट्रोल करने की एक अचूक और शधी है दोस्तों इसके साथ साथ दोस्तों धनिया में विटामिन के की मात्रा पाई जाती है और वैसे आप जानते हैं कि विटामिन के की मात्रा बहुत ही कम और शधियों में पाई जाती है और यह जरूरी होता है अमारी बोड़ी के लिए क्योंकि देखते हैं अमोमन क्या होता ह कि किसी की अगर हड़ी तूट जाती है तो जल्दी जूड़ी नहीं पाती है क्यों क्योंकि उनकी बॉड़ी में विटामिन के की मात्रा कम होगी तो फिर प्रोब्लेम होती है दोस्तों और यह बॉन्स को मजबूत करने के लिए बहुत ही अच्छे और शुच्रधी यह धनिया क्योंकि उसमें विटामिन के की मात्रा पाई जाती है धनिया में दोस्तों प्रोटीन की भी मात्रा पाई जाती है और ये प्रोटीन जो है मैंने बटता आया था आपको आपने ध्यान से सुना होगा तो ये प्रोटीन जो है यानि कि पोटेटो में भी पाया जाता है लेकिन ज उसमें बहुत सारे लोगों को मन में ब्रांतियां ढर यह वो रहता है तो उसमें क्या होता है यह आपकी सेक्स छमता को बहुत ही इंक्रेज करता है आप पाउरफुल महसूस करते हैं तो इसलिए भी धनिया बहुत ही महत्वपून और शधी है दोस्तों मैंने आपको चार और शधियों के बारे में बताया उनके गुनों के बारे में आपको बताया अब हम आपको बताने जा रहे हैं कि इनको अब आप मिक्स करके कैसे यूज कर सकते हैं क्योंकि नॉर्मली आप जानते हैं कि इनको अलग-अलग यूज नहीं कर सकते हैं बिना तले चीजों को आप पहले सफाई का खयाल रखें यानि कि दोलें से स्वक्ष पानी से अच्छे से दोलें इसको इसके बाद इसे साफ बरतन में कट कर लें इनका छोटे-छोटे टुक्ले बना लें इनके फिर अगर आपके घर में जूसर हो यानि कि वेजिटेबल जूस निकालने जूस में यानि कि आपका 200 ml अगर जूस है तो इसमें 200 ml पानी मिक्स कर दें दोस्तों इसके बाद इसका सेवन आप करें यह सबसे सही तरीका होगा क्योंकि इसमें सारी चीजे नेचुरल होंगी आपको कोई भी एलिमेंट्स जो मिलेगा इसमें जो भी आपको फायदी की च हो दोस्तों और कि है अगर मानोगी क्हसी के पास जूसर नहीं हो तो वो क्या करेगा कुछ जादागा निकारना है कि इसमें फ। तोड़ा मात्रा में मिलाए और ऐसे बरतन में रखें जिस्में कि उबाल सकें और इसको उबालल लीजogo कर के चांद डिजिए और जूस ज तरीका है कि उसको कूट लीजिए अगर आपके पास जूसर नहीं है तो उसे कूट लीजिए और इसके बाद उसे सुती कपड़े में रख करके निचोड दीजिए जूस निकल जाएगा दोस्तों इस तरीके से अगर आप जूस का सेवन करते हैं तो आपका मोटापा जो है एक क्याल रख लेगा दोस्तों नमस्कार हम आपको एक और टोपिक पर अगली बार मिलेंगे धन्यवाद